नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत साहित्यशास्त्र में हमने लगभग काव्य लक्षण, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन कंप्लीट कर लिया था और उसके बाद हमने जो भी आपके संप्रदाय आते हैं साहित्यशास्त्र के अंतर्गत, उनमें जो पहला संप्रदाय Ras smprday था उसके बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली थी कि Ras smprday के बारे में विद्वानों के अलग अलग मत हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई तीन जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है इकाई तीन के नाम से उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से चीज़ों को रखा हुआ है और आज हम इसका जो अगला पार्ट लेके आए हैं जिसमें हम रस के प्रमुख जो भेद हैं उसके बारे में discuss करने जा रहे हैं। तो आज क्या ये लेक्चर हमारा रस के भेदों के ऊपर ही रहेगा पूरा का पूरा। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देख लेते हैं रस के कौन कौन से प्रमुख भेद हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले साहित्यशास्त्र के अंतर्गत जो रस के भेद की बात कही गई है तो आचार्य जो भरत मुनि हुए हैं जिनकी प्रसिद्ध रचना नाट्यशास्त्र है जिसमें इन्होंने रसों की संख्या आठ मानी है। तो देखिए मेनली इन्होंने आठ जो रस माने थे वो कौन कौन से रस माने हैं, जिसमें श्रृंगार रस, हास्य रस, आपका रौद्र, करुण, वीर, अद्भुत, विभत्स और भयानक रस। तो इन आठ रसों को इन्होंने क्या माना है, इनको ही इन्होंने स्थान दिया है। लेकिन इनके बाद के जो अन्य विद्वान हुए हैं या अन्य जो आचार्य हुए हैं इन्होंने लगातार इसमें वृद्धि की, या यूँ कहें कि अब अलग अलग तरीके से इन्होंने अलग अलग जो आपके रस के भेद थे उनको माना है। तो आगे हम विस्तार से जानेंगे कि किस विद्वान ने किस रस का निरूपण किया है या उसका प्रतिष्ठापन किया है, ये हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर मेनली देखिए जो भरत मुनि ने आठ रस तो माने हैं, लेकिन उन्होंने जो चार रसों को ही प्रमुखता से माना है, या जो प्रमुख रस माने हैं उन्होंने वो चार रस माने हैं, और जो चार आगे के और हुए हैं उनको उन चारों से ही उन्होंने विकसित माना है। तो देखिए प्रमुख जो चार माने हैं वो कौन सा है, सबसे पहले श्रृंगार आ गया, फिर रौद्र हो गया, वीर हो गया और विभत्स हो गया। तो मेनली ये चार इन्होंने माने थे। इसके बाद श्रृंगार रस से देखिए कौन सा निकला आगे, हास्य रस, ठीक है, और रौद्र से करुण रस की उत्पत्ति मानी जाती है, जबकि वीर रस से अद्भुत और विभत्स से भयानक रस की उत्पत्ति मानी थी। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि आचार्य भरत मुनि ने जो श्रृंगार रस से किस रस की उत्पत्ति मानी थी, तो ये है आपका हास्य, और इसको मिला के लगभग ये मतलब एक से एक, जब चार से चार गुणा दो करेंगे तो ये आठ हो जाएंगे। तो इस तरीके से इन्होंने मेनली चार माने और चार की उत्पत्ति उन चारों से ही मानी है। तो ये आचार्य भरत मुनि मानते हैं। आगे देखिए कि मुख्य रूप से नौ रसों को स्वीकार किया जाता है। तो आठ तो वही हैं जो भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में हैं, ठीक है, लेकिन उसके बाद जो नौवां रस माना जाता है देखिए वो कौन सा है, वो शांत रस है। और शांत रस का प्रतिष्ठापन किसने किया था, ये थे आचार्य रुद्रट, ठीक है, सॉरी उद्भट। इसको आपने याद रखना है कि जो नौवां शांत रस जोड़ा था, ये किसने जोड़ा था? उद्भट ने जोड़ा था। और प्रत्येक रस का एक स्थायी भाव होता है। हालांकि हम स्थायी भाव के बारे में पहले बात कर चुके थे पीछे वाले लेक्चर में, वहाँ पर हमने देख लिया था कि जो आपका विभाव, अनुभाव, स्थायी भाव, ये सारी चीज़ें हम पहले ही discuss कर चुके हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि किस रस के लिए कौन सा स्थायी भाव निश्चित किया गया है। तो आगे है देखिए, सबसे पहले इसमें जो पहला रस है वो है श्रृंगार रस। तो इसे रसराज भी कहा जाता है और बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको आपने कई बार देखा भी होगा, पूछा भी जाता है कि रसों के राजा किसको कहा जाता है, तो ये श्रृंगार रस को ही कहा जाता है। तो देखिए, कार्य व्यापार की व्यापकता के कारण इसे रसराज कहा जाता है, है ना। तो भोजराज के अनुसार यही एक पूर्ण रस है। तो अन्य रस तो इसकी संपूर्णता की मध्यवर्ती स्थितियां हैं, ये कौन मानते हैं? ये भोजराज जी मानते हैं। तो श्रृंगार का जो प्रभाव है देखिए ये तुरंत पड़ता है। श्रृंगार का वर्ण क्या है? श्याम है, देवता विष्णु माने गए हैं। और इस रस का स्थायी भाव किसको माना जाता है? रति को माना जाता है। जबकि इसका आलंबन क्या है? नायक नायिका को माना जाता है। तो देखिए आलंबन हमने पहले भी कहा था कि आलंबन का मतलब होता है आपके जो जिसके कारण स्थायी भाव जागृत हो वही क्या कहलाता है? आलंबन कहलाता है। तो जैसे हम नायक नायिका का जिक्र करते हैं तो कुछ ना कुछ चीज़ें हमारे जहन में आती हैं जिसमें श्रृंगार को हम रखते हैं। तो दो चीज़ें हैं, जैसे संयोग हो गया या वियोग हो गया, ठीक है। तो ये इसके मुख्यतः दो भेद भी माने जाते हैं। तो इस तरीके से कहा जा सकता है कि जो आपका श्रृंगार रस है ये रसराज है और इसमें आपका जो आलंबन किसको माना जाता है? नायक नायिका माना जाता है। और इसका स्थायी भाव क्या है ये परीक्षा में पूछा जाता है, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और इसका जो वर्ण है देखिए वो श्याम है, देवता विष्णु इसके माने गए हैं, है ना। तो ये चीज़ें इसके संबंध में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। आगे इसमें देखिए वियोग श्रृंगार के जो भेद हैं, पहले हमने दो पढ़े, संयोग और वियोग श्रृंगार के भेद। अब वियोग श्रृंगार के जो भेद हैं आगे, वो कई पुस्तकों में आपको तीन मिलेंगे, कई में आपको चार दिए होंगे। तो मेनली यहाँ पर जो गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की पुस्तक में मेंशन थे वही मैंने आपके बीच में रख दिए हैं कि ये आपके चार हैं, जिसमें पूर्वानुराग है, मान है, प्रवास और करुण विप्रलंब। तो ये चार माने जाते हैं वियोग श्रृंगार के भेद, ठीक है। जबकि अगर हम बात करें देखिए आचार्य जो आपके रुद्रट हुए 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 हैं, उन्होंने श्रृंगार रस के चार भेद ही माने हैं रुद्रट ने भी। तो इन्होंने कौन कौन सा माना देखिए, जिसमें संयोग हो गया, वियोग हो गया, प्रच्छन्न और प्रकाश। तो इन्होंने संयोग, वियोग और प्रच्छन्न और प्रकाश, ये इन्होंने माने हैं श्रृंगार रस के चार भेद। लेकिन मेनली जो श्रृंगार रस के दो भेद कौन से हैं वो है संयोग और वियोग। तो यहाँ पर हम वियोग श्रृंगार के भेदों की बात कर रहे थे। वियोग श्रृंगार के जो चार ही भेद हैं, जो पूर्वानुराग, मान, प्रवास, करुण और विप्रलंब हैं। तो वियोग की जो दस दशाएं मानी जाती हैं, जिसमें से अभिलाषा, चिंता, स्मरण, गुणकथन, उद्वेग, उन्माद, प्रलाप, व्याधि, जड़ता और मरण इत्यादि हैं। तो कई बार परीक्षा में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि जितनी भी आपके वियोग की जो दशाएं दी गई हैं, इनको विकल्पों में से दो विकल्प में हो सकता है, दो में नहीं हो सकता। तो इस तरीके से आपने देखा होगा कि बहुत सारे प्रश्न यूजीसी नेट की परीक्षा में इस तरीके से पूछे जाते हैं जोड़ों में कि कौन से युग्म असंगत हैं या कौन दो वियोग की दस दशाओं में शामिल हैं या नहीं है। इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो ये आपको थोड़ा बहुत याद रखना ज़रूरी है। चलिए आगे हम देख लेते हैं जो दूसरा रस है वीर रस। तो देखिए वीर, वीरता से ही पता चल जाता है कि ये क्या है, वीर रस है जिसमें उत्साह होगा। ठीक है, तो प्रधान रसों में से एक इसको भी माना जाता है। इस रस का जो देवता है देखिए ये महेंद्र को माना गया है। तो वीर रस का देवता किसको माना गया है, महेंद्र को माना गया है। और अगर हम इसके वर्ण की बात करें तो सोने के समान जो गौर है वही इसका वर्ण माना जाता है। तो वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है ना। हालांकि ये मेनली सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी आपको थोड़ी बहुत इसकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। और इसका आलम्बन जो है शत्रु, ऐश्वर्य, उत्साही, साहसिक कार्य, यश इत्यादि हैं। तो इसमें कॉमा लगाना मैं भूल गया था, आप चाहें तो इसमें आप कॉमा लगा सकते हैं। तो देखिए आलम्बन पूछ रहे हैं ये कि कौन कौन से होते हैं इसमें, जैसे शत्रु हो गया, ऐश्वर्य, ऐश्वर्या हो गया, यहाँ पर ऐश्वर्य होगा, साहसिक कार्य, यश इत्यादि हैं। तो ये इसके क्या माने जाते हैं, आलम्बन माने जाते हैं। आई होप आप लोगों को आलम्बन समझ आ रहा होगा कि आलम्बन का मतलब क्या है कि जैसे ही आपका वीर रस है तो इसका स्थायी भाव माना गया है, उत्साह माना गया है। तो हम जैसे ही हम अपने शत्रु को देखते हैं तो उसमें क्या है, एक तरीके से उसको वो उत्साहित होता है युद्ध करने के लिए। ठीक है, तो इस तरीके से आलम्बन क्या है आपका, जो आपके जो स्थायी भाव होते हैं, जब पहले भी मैं कह रहा था, जिसके कारण आपके स्थायी भाव जागृत होते हैं, तो ये है आलम्बन। वीर रस के चार भेद हैं, देखिए जैसे युद्धवीर, दानवीर, दयावीर और धर्मवीर। तो हो सकता है मेनली ऐसे पूछे जाए कि वीर रस के कितने भेद हैं, तो ये चार भेद हैं। कौन कौन से हैं, युद्धवीर, दानवीर, दयावीर और धर्मवीर। तो ये था वीर रस। और इसके बाद अब हम देख लेते हैं आपका जो करुण रस है, जो तीसरा महत्वपूर्ण रस माना जाता है। तो देखिए करुण रस अत्यंत प्रभावशाली है, इसमें सभी को तुरंत द्रवित करने की शक्ति होती है। तो देखिए करुण से ही मतलब है, जिसको देख के हम दया, सहानुभूति इत्यादि हमारे मन में उठते हो, उसको ही करुण रस या करुण कहा जाता है, है ना। जैसे हम देखते भी हैं कि करुणा, जैसे गरीब व्यक्ति को अगर आप देखेंगे तो आपके मन में उसके लिए क्या आएगी, करुणा या दया का भाव जागृत होगा। ठीक है, तो जो भवभूति हुए हैं देखिए उन्होंने क्या माना है, उन्होंने रस को एकमात्र, करुण रस को ही एकमात्र रस माना है। तो पहले हमने देखा कि श्रृंगार रस को किसने माना था, भोजराज ने माना कि वही एकमात्र रस है। लेकिन यहाँ पर जो भवभूति हैं ये किसको मान रहे हैं, ये करुण रस को मानते हैं कि करुण रस ही एकमात्र रस है। लेकिन आगे देखिए वो क्या कह रहे हैं, उन्होंने कहा भी है एको रस करुण एवं निमित्त भेदात, अर्थात करुण ही एक रस है, अन्य रस तो भेद के कारण हैं। तो ये हो सकता है इस परिभाषा को पूछा जाए कि ये किसकी है, तो ये आपके जो भवभूति हुए हैं उन्होंने इस चीज़ को कहा है। ठीक है, आगे देखिए कि करुण रस के जो देवता हैं ये यम को माना गया है। तो जितने भी ये देवता या फिर वर्ण मैं आपको बता रहा हूँ इसकी भी आपको जानकारी होनी चाहिए। कई बार आपको मिलान में इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो यम है उनको मिलाने के लिए आपको दे दिया जाएगा कि ये किस आपके रस के देव हैं, तो वो हैं करुण रस के देव। अगर हम वर्ण की बात करें तो वर्ण है इसमें कपोतवत, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको पता होनी चाहिए। करुण रस का आलंबन प्रिय व्यक्ति या वस्तु का अनिष्ट, हानि या विनाश है, है ना। तो देखिए यहाँ पर समझाया गया है सिंपल करके कि आलंबन क्या है इसका करुण रस का, कि जैसे ही हमसे कोई हमारा कोई प्रिय है या कोई वस्तु है हमारी चीज़, उसके साथ अगर कुछ घटना घट जाए या अजीब घटना उसके साथ हो जाए, उसको कुछ हानि पहुंच जाए या उसका विनाश हो जाए, तब हम उसके प्रति क्या है अपना दया भाव, अपनी करुणा दिखाते हैं। तो वही इसका क्या माना जाता है, आलंबन माना जाता है करुण रस का। तो अब इस तरीके से आपको समझ आ रहा होगा कि आलंबन क्या है। आगे देखिए इसके बाद जो चौथा रस माना जाता है ये अद्भुत रस है। अद्भुत रस के जो अधिष्ठाता माने जाते हैं ये ब्रह्मा को माना जाता है, ठीक है। और इस रस का जो स्थायी भाव है ये विस्मय या आश्चर्य माना जाता है। इस रस का आलंबन अलौकिक चरित्र, दृश्य अथवा विचित्र वस्तु है। तो देखिए विचित्र वस्तु से ही हम आश्चर्यचकित होते हैं, विस्मृत होते हैं, है ना। तो इसीलिए इसका नाम क्या है, अद्भुत रस दिया गया है और इसके जो अधिष्ठाता हैं ये ब्रह्मा को माना जाता है। अगला जो रस है ये है हास्य रस। हास्य से मतलब सीधा सा आप समझ गए, मनोरंजन या हंसना। स्थायी भाव इसका क्या है, हास ही है। और इसके जो देवता है प्रमथ, मतलब जो शंकर के गणों में से एक हैं प्रमथ, वही इनके क्या माने जाते हैं, देवता माने जाते हैं। अगर इनके वर्ण की बात करें तो श्वेत वर्ण जो है इसमें माना जाता है हास्य रस में। और इस रस का आलंबन विकृत रूप, आकार, वेशभूषा, आपका विचित्र अनर अनर्गल वचन, विलक्षण चेष्टाएं इत्यादि इसके अंतर्गत आती हैं। अगला भेद जो हास्य के जो भेद हैं, देखिए इसमें बहुत सारे भेद हैं। स्वनिष्ठ है, परनिष्ठ है तथा स्मित, हसित, विहसित, अवहसित, अपहसित और अतिहसित। आप चाहें तो इन सब चीज़ों को आपके पास अगर काव्यशास्त्र की पुस्तक डॉक्टर भगीरथ मिश्र वाली है तो वहाँ पर विस्तार से ये चीज़ें बताई गई हैं, उससे आप इस चीज़ को देख सकते हैं। कई बार इन प्रश्नों को पूछे जाने की संभावना रहती है, तो आप एक बार वो वाली पुस्तक ज़रूर खरीद लें। आप चाहते हैं कि अगर आपके पास ये वाली जो पीपीटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ, इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा और वहाँ पर हम क्विज़ के ज़रिए बहुत सारी जो चीज़ें हमसे यहाँ से छूट जाती हैं उनको discuss करते हैं। तो आप चाहें उन क्विज़ में भी अपनी पार्टिसिपेशन दे सकते हैं ताकि आपकी जो यूजीसी नेट की तैयारियाँ हैं उनको आप ज़्यादा मजबूती और बेहतरी के साथ कर पाएँ। और इसके अलावा आपके पास बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जहां पर अलग तरीके से और अच्छे तरीके से दिया गया होगा, वहां से भी आप इन चीज़ों को समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं। मेनली आज का जो लेक्चर हमारा है वो सिंपल ऐसे ही है कि जितने भी आपके रस हैं उसको आप उसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होना ज़रूरी है, इसलिए मैंने आपको आज ये चलते चलते बताने की कोशिश की है कि जितने भी आपके रस हैं उनमें कौन सी चीज़ प्रमुख है और कौन उसके देवता हैं, कौन उसका वर्ण है और उसके साथ जो स्थायी भाव कौन सा रखा जाता है। आगे अब देखिए, इसके पश्चात जो छठा रस माना जाता है ये भयानक रस को माना जाता है और इस रस का जो स्थायी भाव क्या है, भय है। भय का मतलब डर, तो डर से ही भयानक रस का आविर्भाव माना जाता है। हिंसक स्वभाव वाले जीव तथा उग्र स्वभाव और आचरण वाले व्यक्ति इसके आलंबन हैं। तो ये तो सिंपल सी ही है बात कि जो इस तरीके की वृत्ति के लोग होते हैं वही इसके आलंबन होंगे। विकृत और उग्र ध्वनि तथा भयावह चेष्टाएं, निर्लजता इत्यादि इसके क्या हैं, ये उद्दीपन हैं। ठीक है, हाथ पैर का कांपना, आंखों का फाड़ना, रोंगटे खड़े हो जाना, विवर्णता, कंठावरोध, चिल्लाना, भागना, गिड़गिड़ाना इत्यादि इसके अनुभाव हैं। तो ये चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं आपके भयानक रस के अंतर्गत। और इसका, इस रस का जो वर्ण है देखिए ये क्या है, कृष्ण या काला है और इसके देवता भी कौन है, कालदेव को ही माना जाता है। तो ये था भयानक रस। भयानक रस के आलंबन क्या हैं, भयानक रस के उद्दीपन क्या है, इसका जो स्थायी भाव क्या है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर रख दी हैं। आगे अब देखिए अगला जो रस है सातवां, इसमें आता है आपका विभत्स रस। तो विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा या घृणा, मतलब ऐसी चीज़ जिससे आप कोई घृणा करें, है ना, जिसको देख के आपके मन में इस तरीके का भाव जागे, उसको क्या कहते हैं, विभत्स रस या जुगुप्सा भी आप कह सकते हैं। इसके देवता महाकाल माने जाते हैं। रंग की अगर बात करें तो नील वर्ण है और इसका आलंबन फूहड़पुन और आपका रुधिर, मांस, सड़ी गली तथा दुर्गंधमयी वस्तुएं होती हैं इसके आलंबन में। तो जो इस तरीके की गलत जैसे चीज़ें या फिर आप बोलें जिन चीज़ों को देख के आपके मन में घृणा का भाव जागृत हो, तो वही इसकी क्या मानी जाती हैं, आलंबन मानी जाती हैं। अगला जो रस है देखिए रौद्र रस, तो ये इसका जो स्थायी भाव है वो क्रोध है, है ना। तो देवता अगर इसके बात करें तो रुद्र, वर्ण लाल रंग, ठीक है, क्रांति का जो प्रतीक माना जाता है लाल रंग को, तो रौद्र से भी आपका क्या है, गुस्सा या क्रोध यही माना जाता है। इसका आलंबन भी शत्रु, दुराचारी या कपटी व्यक्ति होता है। तो देखिए शत्रु हमने पहले भी बड़ा पढ़ा था, वो किस में आया था, ये आया था आपका वीर रस में। तो वीर रस में भी जब शत्रु के साथ युद्ध करने से पहले वीर पुरुष में क्या है, उत्साह होना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर रौद्र रस का आलंबन भी किसको माना जाता है, शत्रु को ही माना जाता है, क्योंकि शत्रु के कारण ही क्या होता है, उसमें रोष या क्रोध की स्थिति पैदा होती है। ठीक है, तो ये हो गया रौद्र रस। और आखिरी आज का जो हमारा रस है देखिए वो जो नवरसों में शामिल है वो है शांत रस। तो इसको स्थायी भाव जो है इसका कौन सा है, निर्वेद है। और अभिनव गुप्त के अनुसार जो अभिनव गुप्त हैं वो क्या मानते हैं कि जो तृष्णाजन्य सुख है इसका स्थायी भाव। वैसे तो इसका स्थायी भाव क्या है, निर्वेद है, लेकिन अभिनव गुप्त ने क्या माना है कि इसका जो स्थायी भाव है वो है तृष्णाजन्य सुख। अगर हम इसके देवता की बात करें तो देवता विष्णु और रंग जो कुंद पुष्प या चंद्रमा के समान शुक्ल इसका वर्ण माना जाता है। आलम्बनत्व की अगर बात करें तो आलंबन इसका संसार की असारता और क्षण भंगुरता को माना जाता है कि संसार से असारता मतलब संसार से एक तरीके से विरक्ति या फिर जो क्षण भंगुर है कि जीवन क्या है वो क्षण भंगुर है। तो इसलिए ये शांत रस को यहाँ पर क्या माना गया है कि ये इसका आलंबन क्या है, संसार की असारता है। ठीक है, तो ये थे मेनली जो हमारे नौ रस माने गए हैं। तो भरत मुनि ने आठ माने हैं, नौवां जो शांत रस है इसकी उद्भावना किसने की है, उद्भट ने की है और इसका स्थायी भाव निर्वेद को माना जाता है। इसके अलावा अन्य भी जो रस हुए हैं आगे हम उनको देख लेते हैं। उनमें से जो प्रमुख है देखिए दो है आपका, सबसे पहले इसमें जो वात्सल्य रस आता है और दूसरा भक्ति रस आता है। तो वात्सल्य रस की अगर हम बात करें तो वात्सल्य रस के प्रतिष्ठापक जो महत्वपूर्ण माने जाते हैं वो तो आचार्य विश्वनाथ ही हुए हैं, क्योंकि विश्वनाथ ने ही वात्सल्य रस को प्रतिपादित किया है। तो अभिनव गुप्त हैं, हेमचंद्र और भानुदत्त इत्यादि ने वात्सल्य रस को स्वतंत्र रूप से मान्यता देने का काम किया हुआ है, है ना। तो जो आपके आचार्य विश्वनाथ हुए हैं इन्होंने ही क्या माना है कि आपका जो है वात्सल्य रस भी एक अलग रस है। तो इसका जो स्थायी भाव ये मानते हैं, देखिए इन्होंने वत्सलता को माना है। आचार्य मम्मट ने इसे खारिज किया, लेकिन ये लोग तो मानते हैं कि जो वात्सल्य रस है इसको स्वतंत्र रूप से मान्यता मिलनी चाहिए, लेकिन जो आचार्य मम्मट हुए हैं जिनकी रचना है काव्य प्रकाश, ये मानते हैं कि ये जो आपका वात्सल्य रस है ये स्वतंत्र रस नहीं माना जा सकता। महाकवि सूरदास के पूर्णतः प्रतिष्ठित होने के बाद दसवें रस के तौर पर वात्सल्य रस को भी स्वीकार किया जाने लगा है, है ना। तो जैसे आप समझते भी हैं और आपने देखा भी होगा जब हम सूरदास के बारे में पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि जो सूरदास वात्सल्य रस के सम्राट कहे जाते हैं, या यूँ कहते हैं कि सूरदास वात्सल्य का कोना कोना झांक आए हैं, ये चीज़ भी हमने वहाँ पर पढ़ी थी और तब से ही ये माना जाता है कि वात्सल्य रस को भी स्वीकार किया जाने लगा है। अगर हम इसके स्थायी भाव की बात करें तो स्थायी भाव इसका जो पुत्र स्नेह है, पुत्र आदि आलंबन इसके माने जाते हैं और उनकी चेष्टाएं तथा विद्या दया इत्यादि इसके उद्दीपन है। तो ये था वात्सल्य रस के बारे में थोड़ी सी जानकारी, जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें वात्सल्य रस के संबंध में थी। इसके अलावा आगे अब हम देख लेते हैं, देखिए इसके बाद जो अगला रस है वो है आपका भक्ति रस। तो भक्ति रस के जो प्रतिष्ठापक माने जाते हैं रूप गोस्वामी और मधुसूदन सरस्वती। तो इनको माना जाता है कि इन्होंने भक्ति रस का प्रतिपादन किया है और मेनली इसमें रूप गोस्वामी तो को ही माना जाता है। तो इनकी जो प्रसिद्ध रचना है थी कौन सी थी, उज्ज्वल नीलमणि। ठीक है, तो स्थायी भाव इसका अगर बात करें तो यह है भगवत प्रेम या ईश्वर से प्रेम की बात करें तो वहीं पर भक्ति रस को माना जाता है। तो स्थायी भाव क्या है भक्ति रस का, भगवत प्रेम है, आलंबन ईश्वर या उसके रूप हैं। ठीक है, तो ईश्वर जब होगा या इसके किसी रूप की हम बात करेंगे तो उसी के कारण क्या होगा, आपका भक्ति रस जागृत होगा। ठीक है, तो यही क्या है इसका आलंबन है। और अगर हम उद्दीपन की बात करें, पुराण आदि का श्रवण, तो उद्दीपन देखिए, उद्दीपन से हमने पहले भी बात कही थी कि आलंबन का व्यवहार, क्रियाकलाप एवं देशकाल की जो स्थितियां स्थायी भावों को उद्दीप्त करती हैं वही उद्दीपन कहलाती हैं। तो यहाँ पर इस चीज़ से आप और अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि जब हम पुराण इत्यादि जो आपके पवित्र शास्त्र हैं उनका श्रवण करते हैं तो तभी क्या होता है, आपको आपका ईश आप में भक्ति का सोता जो है फूट सकता है, आप भक्ति रसमयी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये है आपका उद्दीपन और आलंबन में थोड़ा सा अर्थ, इस चीज़ को भी आपने समझना है। अगर हम इसके अलावा जो अन्य रस भी हुए हैं देखिए, जिसमें रुद्रट का प्रयोन रस है, जिसका जो स्थायी भाव स्नेह को माना जाता है, तो प्रयोन रस भी आपको पता होना चाहिए कि किसने दिया था, ये रुद्रट ने दिया था। और नारायण पंडित ने आश्चर्य रस का प्रतिपादन किया। और रूप गोस्वामी के ने देखिए ऊपर हमने पहले पढ़ भी लिया था कि इन्होंने भक्ति रस का नाम तो दिया ही दिया, लेकिन इसके साथ ही साथ इन्होंने मधुर रस को भी माना है। तो ये लगभग हमने चौदह रसों का आज इसमें जाना कि चौदह कौन कौन से प्रमुख रस हैं। मेनली आपके जो रसों की संख्या है वो नौ ही मानी जाएगी। भरत मुनि ने आठ मानी है और अन्य विद्वानों ने इसको बढ़ा आगे आगे इसकी संख्या को बढ़ाया है निरंतरता के साथ। तो बहुत ही संक्षिप्त तरीके से मैंने आपको बताने की कोशिश की है कि कौन कौन से रस हैं, उसके प्रमुख चीज़ें कौन कौन सी हैं, उसके स्थायी भाव क्या हैं, है ना, कौन उसके प्रतिष्ठापक रहे हैं। तो ये चीज़ें हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि रसों को आप किस तरीके से याद रख सकते हैं, उनमें कौन कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।